छिंदवाड़ा जिले के घाट परसिया के पास स्थित बिच्छू पहाड़ पर संत बालकदास जी का आश्रम है, जहां से उन्होंने मीडिया को चर्चा में बताया है कि साधु का एक धर्म है, संत कल्याण करते हैं, संत का जो करेगा अपमान उसको नहीं कहीं मिलेगा सम्मान। साधु का अपना कुछ नहीं होता है, साधु समाज के लिए जीते हैं और हमेशा समाज को कुछ देते हैं, लेकिन लोग धर्म की अवहेलना कर साधु का अपमान करने पर उतारू हो रहे हैं, जो बेहद निंदनीय है।
आश्रम में घटी घटना का वृत्तांत बताते हुए महाराज श्री ने बताया है कि मैंने अपने बिच्छू पहाड़ का आश्रम चैतन्य दास जी छोटे महाराज को दे दिया है, जिसकी विधि संवत लिखा पढ़ी कर आश्रम का उत्तराधिकारी चैतन्य को बनाया है। लेकिन चैतन्य के मामा के साथ अन्य लोग पहुंचकर आश्रम को क्षति पहुंचा रहे हैं एवं मारपीट जैसी घटना कर एक साधु का अपमान कर रहे हैं, जो कि समाज के लिए अप्रिय है। मेरे ग्यारह आश्रम हैं जो आज मेरे सभी सदस्य चला रहे हैं। मेरा अपना जीवन समाज का जीवन है और मैं सीताराम संकीर्तन कर राम का संदेश देता हूँ। मैं राममय वातावरण तैयार कर लोगों को सकारात्मक मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करता हूँ। मेरा काम आध्यात्मिकता को बढ़ाना है, धर्म के प्रति लोगों को आगे लाना है, लेकिन लोग इस प्रकार के कार्य में बाधा पहुंचा रहे हैं। निश्चित ही उन्हें भगवान उनके कार्य का फल देगा। मैं मीडिया के माध्यम से सभी लोगों से अपील करता हूं कि भगवान राम के आदर्शों पर चले, संकीर्तन करें, तभी इस कलयुग में आपका उद्धार हो पाएगा।
मैं ये कहना चाहता हूँ, जो अभी एक आध हफ्ता पहले जो अफवाह फैलाई गई थी धर्म के नाम पे, बिच्छू पहाड़ के नाम पे, तो मैं 2023 में ये बालक को चेतन दास जी को आश्रम अपना सौंप दिया हूँ राम इच्छा से, और पूरे आश्रम का उत्तराधिकारी बना दिया हूँ, क्योंकि इसके बाप न होने के कारण साधु का एक धर्म है कि संत कल्याण करते हैं, इसलिए मैंने अपना पूरा आश्रम सोचा कि इसका कोई नहीं है तो परमात्मा है, तो हमने पूरे आश्रम दे दिए। तो इसके मामा उमा आके एक दिन रात में गाली गलौज किए, मारा मारी किए, तो हीरा को चोट लग गया, इसको मारे। जब हमने गया तो लोग भागे। तो यही मेरा कहना है कि जो धर्म के विरोध न करे, धर्म का अवहेलना न करे, आज नहीं तो अच्छा नहीं रहेगा। धर्म का अवहेलना करने वालों को हनुमान जी बख्शेंगे नहीं और मर्यादा पुरुषोत्तम बख्शेंगे नहीं। सिया बलराम चंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय।
जो एक हफ्ता पहले जो यहाँ पर हमारे बिच्छू पहाड़ आश्रम में महाराज जी का आश्रम है, श्री श्री एक सौ आठ महंत श्री महात्यागी बालक दास जी महाराज का आश्रम जो है, उनमें जो दुर्घटना घटी थी वो हमारे गुरु भाई को लगी थी और हमारे गुरु जी ने हीरा भैया को बचाए थे और हमको भी बचाए थे और हमारी माँ को बचाए थे। तो जो जो दुर्घटना घटी है वो धर्म वो धर्म को पूरा यहाँ पर आकर यहाँ पर फोर्ट वो जो बोर्ड लगा उनको चीरा चारी सब कर दिए हैं। और धर्म को ना बिगाड़ें, धर्म जो चल रहा है उनको चलने दो, धर्म को कोई विरोध ना करे। राम जी उनको बख्शते नहीं है बोले, मगर संतों को जाकर ये ये बात ना बोले करो कि हमको ये सट्टा दो, ये दो, वो करो, ये बात बोलते हैं संतों को, ये बात ना बोला करो।
INBCN news के लिए चौरई से संवाददाता राजेश उइके।